देश में मौसम का मिजाज बदलता जा रहा है। बाढ़ प्रभावित कहे जाने वाले राज्यों में सूखा और सूखे वाले राज्यों में बाढ़ आ रही है। केंद्रीय सांख्यिकी मंत्रालय की रिपोर्ट से पता चलता है कि देश के तीन राज्यों में रेगिस्तान वाले राज्य Rajasthan से भी कम बरसात हो रही है और सबसे ज्यादा बारिश अब पूर्वोत्तर के राज्यों में नहीं, अरब सागर से लगे पश्चिमी तट पर होती है। इकोसिस्टम फॉर अकाउंट्स इंडिया नाम की इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जहां साल 2016 में Rajasthan में 574.4 मिलीमीटर बारिश हुई, वहीं तमिलनाडु में 534.6 मिलीमीटर, पंजाब में 444 मिलीमीटर और हरियाणा में केवल 392.2 मिलीमीटर बारिश दर्ज हुई। इसमें अगर Rajasthan को छोड़ दें तो बाकी सभी तीनों राज्यों में 2015 से कम बारिश हुई। मसलन तमिलनाडु में 2015 में 1201.6 मिलीमीटर बारिश हुई थी, लेकिन 2016 में सिर्फ 534.6 मिलीमीटर। इसी तरह 2016 में देश में सबसे ज्यादा बारिश गोवा में दर्ज हुई, जहां 3065.1 मिलीमीटर बारिश हुई। इससे पहले ये खिताब मेघालय के पास था, जहां 2015 में 3800 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई थी। सबसे चिंताजनक बात यह है कि पिछले 16 सालों में केवल तीन वर्ष को छोड़कर देश में बारिश सामान्य से कम हुई है। सबसे कम बारिश साल 2009 में हुई थी, जब ये सामान्य से 20 फीसदी कम थी। सिर्फ 2005, 2010 और 2013 में ही बारिश सामान्य से ज्यादा थी। इस रिपोर्ट के मुताबिक बारिश से ही भूजल का स्तर बढ़ता है, जिससे देश की सड़सठ फीसदी पानी की जरूरत पूरी होती है। अगर देश में इसी तरह बारिश साल दर साल कम होती रही तो जल्दी ही भूजल खत्म हो जाएगा और पानी का संकट पैदा हो जाएगा। वाटर एंड इंडिया की साल 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक देश में 60 करोड़ लोग जल संकट से जूझ रहे हैं। इसका मतलब है कि देश की तकरीबन आधी आबादी के पास पीने और बाकी जरूरतों के लिए पर्याप्त पानी नहीं है। पीने का साफ पानी नहीं मिलने से हर साल तकरीबन दो लाख लोगों की बीमारियों की चपेट में आकर मौत हो जाती है। देश में पानी को लेकर हिंसा भी बढ़ रही है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के आंकड़े बताते हैं कि साल 2018 में बयानवे लोगों की जिंदगी पानी को लेकर हुए झगड़े की भेंट चढ़ गई। जल शक्ति मंत्रालय की एक रिपोर्ट बताती है कि जिन शहरों में पानी की किल्लत सबसे ज्यादा है उनमें दिल्ली, मुंबई, नासिक, पुणे, ग्वालियर, इंदौर, मेरठ, गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, हैदराबाद, गुवाहाटी, वडोदरा, जयपुर, भुवनेश्वर, फरीदाबाद और अमृतसर, लुधियाना शामिल हैं। इन शहरों में ग्राउंड वाटर चार मीटर तक नीचे चला गया है।
देश के चार बड़े महानगरों में शामिल चेन्नई में 2019 की गर्मियों में पानी खत्म हो गया था। देश के ग्रामीण इलाकों में हालात बिगड़ चुके हैं। इसी मंत्रालय के मुताबिक बीते 10 सालों में लगभग छियासठ फीसदी कुओं में पानी का स्तर दो मीटर तक नीचे चला गया है। कह सकते हैं कि भारत न केवल कोरोना जैसी जानलेवा बीमारी से, बल्कि भूख, बेरोजगारी और पानी की कमी और कई सारे मोर्चों पर एक साथ लड़ रहा है। Bureau report, Go News.